ओम शांति। आज दिनांक एक july 2022 प्रातः मुरली बाप दादा मधुबन। बाबा कहते, मीठे बच्चे, तुम्हें मास्टर प्यार का सागर बनना है। कभी भी किसी को दुख नहीं देना है। एक दो के साथ बहुत प्यार से रहना है। मीठे बच्चे, तुम्हें मास्टर प्यार का सागर बनना है। कभी किसी को दुख नहीं देना है। एक दो के साथ बहुत प्यार से रहना है। हमारा पिता परमात्मा निराकार, जिन्हें प्यार का सागर नाम से भी जाना जाता है। अर्थात ऐसा प्यार का सागर है कि वह अपने बच्चों के हर अपकार को भूलकर उन पर उपकार करता है। निस्वार्थ प्यार करने वाला एक ही निराकार पिता परमात्मा है, जो हम आत्माओं से ऐसा निस्वार्थ प्यार करता है कि हम उसे इतनी गालियाँ देते हैं, ठिक्कर बित्तर में ठोक देते हैं, उसकी ग्लानि करते हैं, फिर भी वह हम बच्चों को आकर विश्व की बादशाही देते हैं, पतित से पावन बनाते हैं और सबसे बड़ी बात कहते, तुम मेरे बच्चे मास्टर प्यार का सागर हो। तो अब बाबा की श्रीमत कि बाबा के समान बनना है। बाबा हमें लक्ष्य भी देते हैं, बाप समान बनो, क्योंकि बाबा ऐसी दुनिया की स्थापना करते हैं जहां जानवर भी सभी से प्यार करते हैं। कोई किसी का दुश्मन नहीं होता, कोई किसी पर गुस्सा नहीं करता। वहां हर आत्मा एक दो से प्यार ही करती है। इसीलिए बेहद के बाप का गायन है कि बाबा प्यार का सागर है। जरूर वह बाप इतना प्यार दे कर गए होंगे। सतयुग में भी देखो, एक दो को बहुत प्यार करते हैं, जानवर भी एक दो को प्यार करते हैं। यहाँ तो वह है नहीं, वहाँ कोई ऐसे जानवर नहीं होते जो आपस में प्यार ना रहे। बाबा कहते हैं, तुम बच्चों को भी सिखाया जाता है कि मास्टर प्यार का सागर बनो तो वैसे संस्कार तुम्हें धारण करने हैं जैसे तुम्हारे पिता परमात्मा निराकार के हैं। क्योंकि अब तक तुम जिस राज्य में रहते थे वह था रावण राज्य, वहां एक दो के सब दुश्मन होते हैं। तो बाबा अब आए हैं कल्प पहले मिसल हम बच्चों को आप समान प्यार का सागर बनाने। प्रश्न किया बाबा ने, माया चलते चलते किन बच्चों का गला घोट देती है? माया चलते चलते किन बच्चों का गला घोट देती है? उत्तर में बाबा कहते, जो थोड़ा भी किसी बात में संशय उठाते हैं, काम या क्रोध की ग्रहचारी बैठती है तो माया उनका गला घोट देती है। उन पर फिर ऐसी ग्रहचारी बैठती है जो पढ़ाई ही छोड़ देते हैं। समझ में नहीं आता कि जो पढ़ते और पढ़ाते थे वह सब कैसे भूल गए। बुद्धि का ताला ही बंद हो जाता है। अर्थात बाबा आते हैं हम बच्चों को पत्थर बुद्धि से पारस बुद्धि बनाते हैं, क्योंकि हम स्वयं को नहीं जानते, अपने पिता को भूल जाते हैं। बाबा कहते इसीलिए तुम दुखी रहते हो। तो अब वही परमात्मा निराकार आए हैं जिन्होंने कल्प पहले हमें स्वर्ग की बादशाही दी थी, वही आकर हमें फिर से राजयोग सिखाते हैं, पांच विकारों पर जीत पहना जीत पहनना सिखाते हैं। तो बाबा कहते बच्चे, काम क्रोध मोह ये जो विकार हैं ये बड़े दुख देते हैं। तिरसठ जन्मों से तुम जो अब तक दुखी थे, इन्हीं विकारों में डूबे हुए थे, इसलिए दुखी थे। तो जिन बच्चों को खुद पर, बाबा पर निश्चय हो जाता है, वे बच्चे इस ग्रहचारी से बच जाते हैं, उनका बाबा से लगाव बना रहता है। पर जो बच्चे काम क्रोध में डूब जाते हैं, पढ़ाई छोड़ देते हैं, बाबा कहते जैसे वे मर गए। चलते चलते पढ़ते और पढ़ाते सब कुछ भूल जाते हैं, जैसे बुद्धि का ताला ही लग जाता है। क्योंकि पवित्रता का सागर पिता हमें ऐसा पवित्र ज्ञान सुनाता है कि वह जो बुद्धि पवित्र होती है, पावन होती है, उसी बुद्धि में ठहरता है। उन्हीं बच्चों को धारणा होती है, गायन भी है। जिस प्रकार शेरनी का दूध सोने के बर्तन में ठहरता है, उसी प्रकार हमारे पिता पवित्रता के सागर, ज्ञान के सागर का अविनाशी ज्ञान विशाल बुद्धि में, पारस बुद्धि में ही ठहरता है। गीत सुनाया बाबा ने, तू प्यार का सागर है। ओम शांति। यह बाप की महिमा है और बच्चे जानते हैं कि भगत लोग तो ऐसे ही गीत गाते हैं।
तुम बच्चे जानते हो कि बाप कितना प्यार का सागर है। सब पतितों को पावन बनाते हैं, सब बच्चों को सुखधाम का वर्षा देते हैं। तुम समझते हो हम वर्षा ले रहे हैं। आधा कल्प जब माया का राज्य है तो ऐसा प्यार नहीं होता। बेहद का बाप प्यार का सागर है। प्यार का, शांति का, सुख का सागर कैसे है, यह तुम अभी जानते हो। प्रैक्टिकल तुम बच्चों को सब कुछ मिल रहा है, भक्ति मार्ग वालों को मिलता नहीं। बाबा कहते तुम बच्चों को प्रैक्टिकल में सब कुछ मिल रहा है, भक्ति मार्ग वालों को मिलता नहीं है। वह सिर्फ गाते हैं, याद करते हैं, अभी वह याद पूरी होती है। बच्चे सम्मुख बैठे हैं, समझते हैं बेहद के बाप का ही गायन है, जरूर वह इतना प्यार देकर गए होंगे। सतयुग में भी हर एक एक दो को बहुत प्यार करते हैं। जानवरों में भी एक दो में प्यार होता है। यहाँ तो वह है नहीं, वहाँ कोई ऐसे जानवर नहीं होते जो आपस में प्यार ना रहे। तुम बच्चों को भी सिखाया जाता है यहाँ प्यार के, बाबा कहते तुम बच्चों को भी सिखलाया जाता है यहाँ प्यार के मास्टर सागर बनेंगे तो वह संस्कार तुम्हारा अविनाशी बन जाएगा। यहाँ सब एक दो के दुश्मन है क्योंकि रावण राज्य है। बाबा कहते हैं कल्प पहले मिसल हूबहू तुमको अब बहुत प्यारा बनाते हैं। कभी किसका आवाज सुनते हैं कि यह गुस्सा करते हैं तो बाप शिक्षा देंगे कि बच्चे गुस्सा करना ठीक नहीं है, इससे तुम ही दुखी होंगे, दूसरों को भी दुखी करेंगे। जैसे लौकिक बाप भी बच्चों को शिक्षा देते हैं, वह होते हैं हद का सुख देने वाले। यह बाप है बेहद का और सदा काल का सुख देने वाला। तो तुम बच्चों को एक दो को दुख नहीं देना, आधा कल्प बहुत दुख दिया। रावण ने बहुत बिगाड़ा है। जो जिसके ऊपर चढ़ाई करते हैं उनको लूट लेते हैं। अभी तुम रो, अभी तुमको रोशनी मिलती है, यह ड्रामा का चक्र फिरता रहता है। अगर तुम ज्ञान के विस्तार को नहीं समझ सकते हो तो दो अक्षर ही याद कर लो। बेहद के बाप से हमको यह वर्षा मिलता है। जितना जो बाप को प्यार से याद कर कमल फूल समान पवित्र रहेंगे, अर्थात विकारों पर जीत पाएंगे, उतना वर्षे के अधिकारी बनेंगे। विकार भी अनेक प्रकार के हैं। श्रीमत पर ना चलना यह भी विकार है। श्रीमत पर चलने से तुम निर्विकारी बनते हो। मामेकम याद करना है और कोई को याद नहीं करना है। बाप इन द्वारा कहते हैं, बच्चों मैं आया हूँ, सबको ले जाने वाला हूँ। हर एक धर्म में नंबरवार हैं। पोप का कितना मान है। इस समय तो सब अंधश्रद्धा में हैं। तुम सिवाय एक बाप के और किसको मान दे नहीं सकते। सब आर्टिफिशियल हैं। इस समय सब पुनर्जन्म लेते लेते पतित बनते हैं। जो भी मनुष्य मात्र हैं उनको पिछाड़ी में पूरा पतित बनना ही है। पतित पावन नाम कहते हैं, परंतु डिटेल में समझते नहीं हैं। यह पतितों की दुनिया है तो उनका क्या मान होगा। जैसे पोप है, फर्स्ट सेकंड थर्ड में चलते आए हैं, उतरते आए हैं, उन्हों को नंबरवार दिखाते हैं, फिर भी वह नंबरवार ही अपना पद लेंगे। इस चक्र को तुम अभी अच्छी रीति जानते हो। यहाँ आते ही हैं बेहद के बाप के पास, जिससे वर्षा लेना है। साकार बिगर तो वर्षा मिलता नहीं है। बाप कहते हैं देहधारियों को याद मत करो, ऊंचे ते ऊंच एक बाप को ही याद करना है। कितना बड़ा फरमान है। बच्चे मामेकम याद करो। देहधारी को याद किया तो उनकी याद से पुनर्जन्म फिर लेने पड़ेंगे। तुम्हारी याद की यात्रा ठहर जाएगी, विकर्म विनाश नहीं होंगे, बहुत घाटा पड़ जाएगा। धंधे में फायदा भी होता है, घाटा भी होता है। निराकार बाप को जादूगर सौदागर भी कहते हैं। तुम जानते हो दिव्य दृष्टि की चाबी बाप के हाथ में है। अच्छा, कुछ भी देखा, कृष्ण का दीदार किया, इससे फायदा क्या? कुछ भी नहीं। यह तो ड्रामा चक्र को जानना पड़ाई है ना। जितना बाप को याद करेंगे, चक्र को फिराएंगे, उतना ऊंच पद पाएंगे। अभी तुम हमारे बच्चे बने हो, याद आता है ना, हम आपके थे। हम आत्माएं परमधाम में रहती थीं, वहां कहने की भी बात नहीं रहती। ड्रामा अपने आप चलता रहता है। जैसे एक मछलियों का खिलौना दिखाते हैं ना, उसमें तार में मछलियां पिरोई रहती हैं। ऐसा करने से धीरे-धीरे नीचे उतरती हैं। वैसे जो भी आत्माएं हैं सब ड्रामा की तार में बंधी हुई हैं, चक्र लगाती रहती हैं। अब चढ़ती कला है, बाबा कहते अब चढ़ती है फिर उतरने लग पड़ती है। तुम जानते हो अब हमारी चढ़ती कला है। ज्ञान सागर बाप आया हुआ है, चढ़ती कला फिर उतरती कला को बाबा कहते तुम जान गए हो। कितनी सहज है, उतरती कला कितना टाइम लेती है, फिर कैसी चढ़ती कला होती है। तुम जानते हो बाप आकर पलटा देते हैं। पहले पहले आदि सनातन देवी देवता धर्म, फिर दूसरे धर्म में आते रहते हैं। तुम बच्चे जान चुके हो कि हमारी चढ़ती कला है, उतरती कला पूरी हुई। तमो प्रधान दुनिया में बहुत दुख है, यह तूफान आदि तो कुछ भी नहीं है। तूफान तो ऐसे लगेंगे जो बड़े-बड़े महल गिर जाएंगे। बहुत दुख का समय आने वाला है, यह विनाश का समय है। हाय हाय त्राही त्राही करते रहेंगे, सबके मुख से हाय राम ही निकलेगा। भगवान को ही याद करेंगे। फांसी पर चढ़ते हैं तो भी पादरी आदि कहते हैं गॉड फादर को याद करो। तुम जानते, बाबा कहते फांसी पर चढ़ते हैं तो पादरी आदि कहते हैं गॉड फादर को याद करो, परंतु जानते नहीं, अपनी आत्मा को भी यथार्थ रीति नहीं समझते। मैं आत्मा क्या चीज हूँ, क्या पार्ट बजाता हूँ, कुछ जानते नहीं। आत्मा है कितनी छोटी, कहते हैं स्टार मिसल छोटी आत्मा का साक्षात्कार बहुतों को होता है। बहुत छोटी लाइट है, बिंदी मिसल सफेद लाइट है, उनको दिव्य दृष्टि बिगर कोई देख ना सके। अगर देखते भी हैं तो समझ में नहीं आता है, सिवाय ज्ञान के कुछ भी समझ में नहीं आता। साक्षात्कार तो ढेर होते हैं, यह कोई बड़ी बात नहीं है, यहाँ तो बुद्धि से समझ सकते हैं। बाबा यथार्थ रीति ही समझाते हैं और कोई की बुद्धि में यह बात नहीं है कि हमारी आत्मा चौरासी जन्मों का पार्ट बजाती है, अर्थात हमारी आत्मा में चौरासी जन्मों का पार्ट नोंदा हुआ है। जो ब्राह्मण बच्चे बनते हैं उन्हों को ही बाप समझाते हैं।
बाबा कहते, जो ब्राह्मण बच्चे बनते हैं उन्हों को ही बाप समझाते हैं और उन्हों को ही चौरासी जन्म होते हैं, दूसरे कोई की बुद्धि में बैठेगा नहीं। तुम एक्यूरेट समझते हो कि चौरासी जन्म का चक्र है। पहले गायन है ब्राह्मणों का, मुख वंशावली ब्राह्मण है ना, यह और कोई नहीं जानते। ब्रह्मा कुमार कुमारियां आर्डिनरी बात हो गई, कोई भी समझते नहीं है यह संस्था क्या है, यह नाम क्यों पड़ा है। प्रजापिता ब्रह्मा नाम डालने से फिर क्यों का प्रश्न निकल ही जाएगा। तुम कह सकते हो shiv baba के बच्चे सब भाई भाई हैं, फिर प्रजापिता के बाबा कहते, फिर प्रजापिता ब्रह्मा के बच्चे ब्रदर सिस्टर हैं। यह समझने से फिर प्रश्न नहीं आएगा। समझेंगे नई दुनिया की स्थापना होती है। बरोबर ब्रह्मा द्वारा तुम पतित से पावन बन रहे हो। यह जो रक्षा बंधन आदि मनाया जाता है, यह पुरानी रस्म चली आती है। अभी तुम अर्थ को समझाते हो, जो भी यादगार है सबका तुमको इस समय ज्ञान मिलता है। सतयुग में थोड़े ही रामनवमी मनाएंगे, वहां मनाने की बात ही नहीं रहती, वहां तो ज्ञान रहता ही नहीं है। यह भी नहीं, बाबा कहते, यह भी पता नहीं पड़ेगा कि हमारी उतरती कला है। सुख में जन्म लेते रहेंगे, वहां है ही योग बल से पैदाइश, विकार का नाम ही नहीं होता है, क्योंकि रावण का राज्य ही नहीं है। वहां तो संपूर्ण निर्विकारी है। पहले से ही साक्षात्कार होता है, नहीं तो कैसे सिद्ध हो कि एक शरीर, एक पुराना शरीर छोड़ दूसरा नया लेते हैं। यहाँ से तुम पहले जाएंगे शांति धाम। बच्चे समझते हैं कि वह हमारा घर है, उनको ही शांति धाम कहते हैं। वह तो हमारा अथवा बाप का घर है। जिस बाप को याद करते हैं, बाप से ही बिछड़े हुए हैं, इसलिए याद करते हैं। सुख में तो बाप भी याद नहीं आते, है ही सुख की दुनिया। बाबा अपने धाम में रहते हैं, जैसे कि वानप्रस्थ में चले जाते हैं। दुनिया में तो जब बूढ़े होते हैं तो वानप्रस्थ ले लेते हैं, लेकिन परम पिता परमात्मा को बूढ़ा थोड़े ही कहेंगे। बूढ़ा व जवान शरीर होता है, आत्मा तो वही है। आत्मा में माया की परछाया पड़ता है। तुम सब कुछ जान गए हो, आगे नहीं जानते थे। रचयिता रचना का राज बाप ने समझाया है। तुम बच्चे अभी सामने बैठे हो, उनकी महिमा बहुत है। प्रेसिडेंट प्रेजी बाबा कहते उनकी महिमा बहुत है, प्रेसिडेंट प्रेसिडेंट है, प्राइम मिनिस्टर प्राइम मिनिस्टर है, सबको अपना अपना पार्ट मिला हुआ है। बाप ऊंच ते ऊंच गाया जाता है तो जरूर हमको ऊंचे ते ऊंचा वर्षा मिलना चाहिए ना। कितनी समझ की बात है, जैसे बाप समझाते हैं बच्चों को भी समझाना है। पहले बाप का परिचय देना है, वर्षा भी बाप से मिलता है। तुम्हारा है प्रवृत्ति मार्ग तो बुद्धि में चक्र फिरना चाहिए। बाबा कहते बाप ऊंचे ते ऊंचा गाया जाता है तो जरूर हमको ऊंच ते ऊंच वर्षा मिलना चाहिए ना। कितनी समझ की बात है, जैसे बाप समझाते हैं बच्चों को भी समझाना है। पहले पहले बाप का परिचय देना है। वर्षा भी बाप से मिलता है, तुम्हारा है प्रवृत्ति मार्ग तो बुद्धि में चक्र फिरना चाहिए। सर्विस जरूर करनी है। दिन प्रतिदिन बहुत सहज होता जाएगा तब तो प्रजा, बाबा कहते दिन प्रतिदिन बहुत सहज होता जाएगा तब तो प्रजा वृद्धि को पाएगी। सहज मिलने से सहज निश्चय होगा। बाबा कहते सहज मिलने से सहज निश्चय हो जाएगा। नए नए अच्छे उछलने लग पड़ेंगे, पुराना निश्चय बैठ जाता है। नंबरवार पुरुषार्थ अनुसार सबका पार्ट चल रहा है। हर एक सच्ची कमाई करने का पुरुषार्थ कर रहे हैं। सच्ची और झूठी कमाई में फर्क रहता है ना। सच्चे रत्न दूर से ही चमकते हैं। आजकल मनुष्यों को पैसे रखने की कितनी मुसीबत है। कहाँ छिपाएं, कहाँ रखें, धन पड़ा होगा। समय ऐसा आएगा जो कुछ कर नहीं सकेंगे। तुम बच्चों का भी नंबरवार बुद्धि का ताला खुलता जाएगा। कहाँ ना कहाँ ग्रहचारी बैठती है तो कोई ना कोई संशय आ जाता है। पढ़ाई ही छोड़ देते हैं, समझ में ही नहीं आता। हम तो पढ़ते थे, पढ़ाते थे, अब क्या हो गया है। थोड़ा भी संशय आने से गला घुट जाता है। बाबा में संशय हुआ, विकार में गए तो एकदम गिर पड़ते हैं। काम और क्रोध सबसे बड़े दुश्मन हैं। मोह भी कम नहीं है। ऐसे नहीं कि सन्यासियों को अपनी लाइफ की स्मृति नहीं होगी।
बाबा कहते ऐसे नहीं कि सन्यासियों को अपनी लाइफ की स्मृति नहीं रहती होगी, सब स्मृति रहती है। ज्ञानी तू आत्मा बच्चे इशारे से ही समझ जाते हैं, कैसे भोग लगाते हैं, कौन आते हैं, क्या होता है। सेकेंड बाय सेकेंड ड्रामा चलता रहता है। ड्रामा में नूंद है जो कल्प पहले हुआ था वही करेंगे, इमर्ज होगा। ड्रामा का पार्ट सेकेंड बाय सेकेंड खुलता जाता है। मुख्य है बाप की याद, जिससे विकर्म विनाश होंगे। जितना बाप की याद में लगे रहते उतना विकर्म विनाश होते रहते, नहीं तो बाप धर्मराज रूप में साक्षात्कार कराएंगे। अभी भी बहुत हैं जो चलते चलते अनेक भूले करते रहते हैं, बताते नहीं हैं। नाम बहुत अच्छा अच्छा है, परंतु बाप जानते हैं कि कितना कम पद हो पड़ता है, कितनी ग्रहचारी रहती है। उल्टे विकर्म करके बाप से छिपाते रहते हैं। सच्चे के आगे कोई बात छिप नहीं सकती। तुम्हारा सब ऊपर में नोंधा हुआ है। अंतर्यामी बाबा तो वह है ना। समझना चाहिए कि हम छिपाकर विकर्म करते हैं तो बहुत सजा खानी पड़ेगी। हम ब्राह्मण निमित्त बने हैं संभालने के लिए, हमारे में ही यह आदत है तो ठीक नहीं। स्कूल में टीचर की रिपोर्ट होती है तो प्रिंसिपल बड़ी सभा बीच में उनको निकाल देते हैं, तो बहुत डर रखना चाहिए। तुमको याद एक shiv baba को करना है। बाबा कहते हैं मामेकम याद करो। तुमको तो बाप के पास जाना है, उनको याद करना है और स्वदर्शन चक्र फिराना है। और कोई को याद करेंगे तो बाबा कहते तुम्हारी रूहानी यात्रा बंद हो जाएगी। अच्छा, मीठे मीठे सिकिलदे बच्चों प्रति मात पिता बाप दादा का याद प्यार और गुड मॉर्निंग। रूहानी बाप की रूहानी बच्चों को नमस्ते। हम सब रूहानी बच्चों की रूहानी बाप दादा को याद प्यार गुड मॉर्निंग और नमस्ते। धारणा के लिए मुख्य सार में बाबा कहते पहली पॉइंट, माया की ग्रहचारी से बचने के लिए सच्चे बाप से सदा सच्चे रहना है। कोई भी भूल कर छिपाना नहीं है, उल्टे कर्मों से बचकर रहना है। माया की ग्रहचारी से बचने के लिए सच्चे बाप से सदा सच्चा रहना है, कोई भी भूल कर छिपाना नहीं है, उल्टे कर्मों से बचकर रहना है। दूसरी पॉइंट बाबा कहते श्रीमत पर चलना बाबा कहते, श्रीमत पर ना चलना भी विकार है, इसलिए कभी भी श्रीमत का उल्लंघन नहीं करना है, संपूर्ण निर्विकारी बनना है। श्रीमत पर ना चलना भी विकार है, इसलिए कभी भी श्रीमत का उल्लंघन नहीं करना है, संपूर्ण निर्विकारी बनना है। बाबा ने हम बच्चों को वरदान दिया। वरदान में बाबा कहते, अपने चेहरे और चलन से सत्यता की प्रत्यक्षता का अनुभव कराने वाले महान आत्मा भव। अपने चेहरे और चलन से सत्यता की सभ्यता का अनुभव कराने वाले महान आत्मा भव। महान आत्माएं वह है जिसमें सत्यता की शक्ति है, लेकिन सत्यता के साथ सभ्यता भी जरूर चाहिए। ऐसे सत्यता की सभ्यता वाली महान आत्माओं का बोलना, देखना, चलना, खाना, पीना, उठना, बैठना, हर कर्म में सभ्यता स्वतः दिखाई देगी। अगर सभ्यता नहीं तो सत्यता नहीं। सत्यता कभी सिद्ध करने से सिद्ध नहीं होती, उसे तो सिद्ध होने की सिद्धि प्राप्त है। सत्यता के सूर्य को कोई छिपा नहीं सकता। स्लोगन में बाबा कहते, नम्रता को अपना कवच बना लो तो सदा सुरक्षित रहेंगे। नम्रता को अपना कवच बना लो तो सदा सुरक्षित रहेंगे। तो ये थे बाबा के महावाक्य एक july 2022 के। अच्छा, ओम शांति।